अगर कभी बाहर जाकर वेज खाने का दिल करे तो सबसे पहले दिमाग में आती है mix veg, क्योंकि mix veg लगती ही इतनी अच्छी है। और अगर हलवाई के स्टाइल में हो और हलवाई से ही बनाई जाए तो फिर उसका तो जवाब ही नहीं होता। तो देखिए आज हम यही सीखेंगे हलवाई से हलवाई स्टाइल में mix veg बनाना। तो चलिए मिलकर सीखते हैं।
हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं हूं Rashmi और आप मेरे साथ देख रहे हैं Zaika-E-Rasoi। दोस्तों आज हम बनाएंगे mix veg halwai style में, और वो भी हलवाई से ही सीखेंगे हम mix veg बनाना कि कैसे बनाते हैं ये लोग mix veg. तो यहाँ पर इन्होंने एक बड़े से भगोने में बहुत सारे टमाटर और प्याज डाले थे, उसमें उन्होंने पानी डालकर उबाल लिया है। अब इस तरह से इसको ये थोड़ा-थोड़ा मैश कर रहे हैं और बहुत अच्छे से इसका, जब टमाटर अच्छे से गल जाएंगे फिर इसका पेस्ट बना लेंगे और पेस्ट कुछ इस तरह से होगा। ये इसका प्योरी तैयार हो गई है। अब दूसरी तरफ कढ़ाई में इन्होंने ऑयल गरम कर लिया है ढेर सारा, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो ऑफकोर्स ढेर सारा ऑयल लगेगा। और उसमें ये फ्राई कर रहे हैं सबसे पहले आलू, और आलूओं को तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाते, यानी कि अच्छे से गल नहीं जाते। तो ये देखिए आलू ब्राउन हो गए हैं, गल भी गए हैं और अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इन्होंने यहाँ पर लिया है, अ, गोभी। गोभी गोभी डायरेक्ट धोकर पानी से निकाल कर, अ, ब्राउन कर लिया है इन्होंने। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो गए हैं और एक बड़े से भगोने में ट्रांसफ़र करते जा रहे हैं सारी सब्जियों को। और सब्जियों को पहले से ही कट करके रखा हुआ है, उसमें भी काफ़ी वक्त लगा है। ये है यहाँ पर बीन्स और गाजर, इसको भी फ्राई करना है। और यहाँ पर कमल ककड़ी है और मशरूम है, इनको भी ये फ्राई करेंगे। सब चीज़ों को अलग-अलग कट करके रख लिया है। तो ये देखिए, और शिमला मिर्च भी है। और ये है गरम मसाला, जो कि ये साबुत गरम मसाला लिया है, इसको पीसेंगे। इसमें वही सारी चीज़ें हैं, लौंग, इलायची, काली मिर्च, ज़ीरा और, अ, सिनेमन स्टिक और, अ, दालचीनी, ये सारे मसाले हैं। और अब यहाँ, यहाँ पर इन्होंने, अ, ऑयल में डाल दिया है मशरूम और मटर। मशरूम और मटर को ये एक साथ फ्राई कर रहे हैं और इनको भी थोड़ा ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो ये देखिए सारी सब्जियां इन्होंने फ्राई कर ली हैं, शिमला मिर्च वगैरह। और इसमें एक सब्जी का यूज़ और किया है, ये जो है पनीर जैसे टुकड़े दिख रहे हैं, ये है जिमीकंद, इसको भी इन्होंने ब्राउन फ्राई कर लिया है। तो सारी सब्जियां हो गई हैं फ्राई और सबको एक बड़े भगोने में एक साथ रखा हुआ है। अब इसमें ये डाल रहे हैं सबसे पहले विनेगर। इन्होंने वाइट वाला सिरका यूज़ किया है, तो सबसे पहले विनेगर डाल रहे हैं। उसके बाद इन्होंने डाला है यहाँ पे रेड चिली सॉस और फिर उसके बाद डाला है इन्होंने यहाँ पर टमाटो सॉस। इन सब चीज़ों को डाल दिया है। और अब इसमें डाल रहे हैं ये कुटी हुई लाल मिर्च। इसमें इन्होंने कुटी हुई लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। ऊपर से ही डाल रहे हैं थोड़ा सा अजीनोमोटो। वैसे घर में अगर आप लोग बनाएं तो अजीनोमोटो को स्किप कर दें, बिल्कुल भी ना डालें, ये हलवाई लोग डालते हैं। और इसमें यहाँ पर डाला इन्होंने काला नमक। काला नमक के बाद इन्होंने यहाँ पर डाल दिया है फिर वाइट वाला नमक। दोनों नमक का इस्तेमाल किया है। और डाली है ये यहाँ पर इन्होंने हींग। हींग भी काफ़ी क्वांटिटी में डाली है। और इन सब मसालों को डालकर और अच्छी तरह से सारे मसालों को इन्होंने मिक्स कर लिया है। अब इसको ये मैरिनेट होने के लिए रखेंगे, बहुत देर के लिए इन्होंने छोड़ दिया था ढककर। और अब इसकी तब तक ये ग्रेवी तैयार करेंगे। तो ग्रेवी तैयार करने के लिए इन्होंने यहाँ पर ऑयल गरम किया है, उसमें डाल दिया है ढेर सारा तेज़ पत्ता और तेज़ पत्ते के साथ ही इन्होंने डाला है यहाँ पर ज़ीरा, काफ़ी सारा ज़ीरा डाला है। और बस इसको थोड़ा सा चलाएंगे ताकि ये थोड़ा सा ब्राउन हो जाए। फिर इसमें इन्होंने डाला है लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको डालकर बहुत अच्छे से भून लिया है ताकि इसका जो कच्चापन था वो दूर हो जाए। जब ये भून गया है अच्छी तरह से, फिर इसमें इन्होंने डाला है, अ, हरी मिर्च का पेस्ट। हरी मिर्च का पेस्ट बनाकर रखा है इन्होंने और ये देखिए हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल दिया है और इसे डालकर भी बहुत अच्छी तरह से इन्होंने, अ, चलाया है ताकि भून लिया है ताकि इसका जो कच्चापन है दोनों चीज़ों का वो दूर हो जाए। और फिर इसमें इन्होंने बेसिक से मसाले डाले हैं। मसाले में इन्होंने हल्दी, धनिया, मिर्च और लाल मिर्च पाउडर, ये इन इसमें इन्होंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है और पिसा हुआ गरम मसाला जो कि मैंने आपको पहले दिखाया था। और अब इस मसाले को भूनने के बाद इन्होंने जो टमाटो प्योरी बनाकर रखी थी जो मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाई है वो डाल दी है और उसको डालकर ये अच्छी तरह से चला रहे हैं और इसको पके, पकाएंगे कुछ देर के लिए। और ये देखिए थोड़ा सा पानी डालकर भी इसको पका रहे हैं, अच्छे से भून लिया है इन्होंने तेल छोड़ने तक और थोड़ा पानी डालकर इसको पकाएंगे और इसको, अ, मीडियम फ्लेम पर इसको पकाया है ग्रेवी को। तो ये देखिए ग्रेवी एकदम तैयार हो गई है, पक गई है, गाढ़ी हो गई है। तो अब ये क्या करेंगे, देखिए जो हमारी सब्ज़ी रखी थी मिक्स, उसमें इन्होंने इस ग्रेवी डाली है और ऊपर से मिक्स कर रहे हैं। और ग्रेवी डालने से पहले इन्होंने यहाँ पर, अ, पनीर डाल दिया है कटा हुआ और काली मिर्च पाउडर भी डाला है और ढेर सारा हरा धनिया डाल दिया है। और मिक्स करने के बाद स्लो फ्लेम पर पकने रखेंगे। तो ये देखिए सब्ज़ी हो गई है बहुत अच्छे से मिक्स ग्रेवी डालकर। ये वैसे देखने में बहुत अच्छी लग रही है। और इसमें यहाँ पर इन्होंने बहुत थोड़ा सा पानी डाला है, पानी ज़्यादा नहीं, इतना कि सब्ज़ी, अ, नीचे से जले ना जब ये आंच पर रखेंगे तो। तो बहुत थोड़ा सा पानी डाला है और उसे डालकर इन्होंने कर दिया है मिक्स अच्छे से। ये देखिए कितनी, अ, अच्छी तरीके से मिक्स किया है। और मिक्स करने का तरीका इनका, एक तो ये जो स्पैचुला होता है ना ये अच्छा होता है बहुत, इससे क्या होता है सब्ज़ी ना मिक्स नहीं होती आपस में, मतलब घुटती नहीं है, सब्ज़ी साबुत भी रहती है और अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाती है। और ये डाल दिया है इन्होंने थोड़ा सा देसी घी। अच्छा, इन्होंने हर सब्ज़ी में देसी घी ज़रूर डाला है, उससे अच्छे सी खुशबू आ जाती है। तो देसी घी डालने के बाद फिर इसमें डाल रहे हैं ये लास्ट में कसूरी मेथी। और अब यहाँ पर इन्होंने बहुत स्लो फ्लेम पर गैस जलाई हुई है और उस पर रखा है सब्ज़ी को। ये आपको पकती हुई भी दिख रही होगी थोड़ी-थोड़ी। और इन सब चीज़ों को डाल के भी अब इन्होंने अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है और बहुत थोड़ी सी देर के लिए इन्होंने दम कर लिया है ताकि पानी सूख जाए। तो halwai style mix veg तैयार हो गई है। दोस्तों कैसी लगी आप लोगों को ये रेसिपी हलवाई स्टाइल में? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलती हूँ, मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।